Hello students, on behalf of St. John's School, I welcome you all, this is Sarvish, today we are going to learn about लोहरी, आज हम पंजाबियों के त्योहार लोहरी के बारे में बातचीत करेंगे, यह लोहरी का त्योहार जो होता है, यह पंजाब और उसके आसपास के छेती में सेलिब्रेट किया जाता है और जन्वरी के महीने में यह सेलिब्रेट किया जाता है, 13 जन्वरी को, और इस दिन यह 13 जन्वरी को, क्योंकि फसले उस वक्त कट चुकी होती है, सब आराम से होते हैं, तो यह आराम से गप शप लगाने के लिए बैठते हैं, तो अब ठंड का महीना होता है, सर्दी होती है, तो सब घर्मी में बैठेंगे ना, तो यह ल करते हैं, और उसके चारो तरफ टांस काने करते हैं, बैठते हैं, बाते करते हैं, और उसमें प्रशाद चड़ाते हैं, रेवडी और मूफली का, और उस प्रशाद को सब को बाढ़ते हैं, और जिनके हां प्रशादी होती है, यह बच्चा होता है, जिसकी पहली लोडी होत और इसी तरीके से ये लिवरी चैलिब्रेट करते हैं